मैं अपनी बात शुरू करूं उससे पहले जिसकी कृपा से हम सब आज का दिन देख रहे हैं, आज सांसें चल रही हैं, आज हमारे दिलों में धड़कन है, जिसने आज का दिन देखने का अवसर दिया है, उस परमात्मा का स्मरण करेंगे। सभी हाथ जोड़ लीजिए और मेरे बाद उस परम पिता परमेश्वर का सुमरन करेंगे। ओम नमः सिद्धेभ्यः, ओम नमः सिद्धेभ्यः, ओम नमः सिद्धेभ्यः। यदर्चा भावेन प्रमुदितमना दर्दुरेह क्षणादासीत् स्वर्गी गुणगण समृद्ध सुखनिधि लवन्ते सद्भक्ता शिव सुख समाजं किमु तदा। महावीर स्वामी नयन पथगामी भवतु मे, महावीर स्वामी नयन पथगामी भवतु मे, महावीर स्वामी नयन पथगामी भवतु मे। प्रथम तीर्थंकर ऋषभदेव भगवान की, भगवान महावीर स्वामी की, परम पूज्य गुरुदेव आचार्य श्री पुष्पदंत सागर जी महाराज की, विश्व धर्म की। साई मंदिर के ट्रस्टीगण, समाज के गणमान्य लोग, आप सबके परिश्रम का यह फल है कि एक संत के दरबार में एक संत आया है। ध्यान रखना, पहली बार तुम्हारी शिरडी में आया हूं, नाम बहुत सुना था, देखा था कि भक्ति का शहर है, भक्ति का सैलाब यहां उमड़ा करता है, श्रद्धा का शहर है, यहां श्रद्धाएं बसा करती हैं। ये हमारा भारत देश है। आज शिरडी में आकर मुझे ऐसा लग रहा है कि मैं अपने हिंदुस्तान में आकर के बैठा हुआ हूं। मैं अपने भारत में बैठा हूं, मैं अपने वतन में बैठा हूं। मेरा भारत वो भारत है, मेरा देश वो देश है हम उस देश के रहने वाले लोग हैं, हम उस देश में जन्म लिए हैं जिस देश में परमात्मा का जन्म हुआ करता है। दुनिया के किसी भी देश के पास चले जाना, सारी दुनिया में वैज्ञानिक मिल जाएंगे, सारी दुनिया में वैज्ञानिक जन्म लेते हैं, लेकिन मेरे हिंदुस्तान में वैज्ञानिक ही जन्म नहीं लेते। यहाँ परमात्मा भी जन्म लिया करते हैं, यहाँ संत पुरुष जन्म लिया करते हैं, यहाँ महापुरुषों का जन्म हुआ करता है। इसीलिए भारत देश वो देश है जहाँ देवता भी जन्म लेने को तरसा करते हैं और आकाश में उगने वाला सूरज सबसे पहले अपनी किरणें बिखेरता है तो हिंदुस्तान में सबसे पहले अपनी किरणें बिखेरा करता है, हिंदुस्तान की आरती उतारा करता है। आप और हम सौभाग्यशाली हैं, ऐसे भारत में हमारा जन्म हुआ है, ऐसे देश में हमारा जन्म हुआ है। पग पग तीरथ डग डग मंदिर, पग पग तीरथ, ऐसा हमारा ये हिंदुस्तान है, ऐसा हमारा ये भारत देश है। भारत के लोग राजाओं के दरबार में शीश नहीं झुकाते। भारत के लोग वो लोग होते हैं जो संतों की समाधियों पर अपना शीश झुकाया करते हैं, अपनी आस्था रखा करते हैं। भारत ने त्याग को पूजा है, भारत ने तपस्याओं को पूजा है, भारत ने आचरण को पूजा है, भारत ने चरित्र को पूजा है। एक बात ध्यान रखना, ये शिरडी चमत्कारों की नगरी है, यहाँ चमत्कार ही चमत्कार हुए हैं। लेकिन मैं पुलक सागर कहता हूँ कि चमत्कारों को हमने धर्म नहीं माना है। हमारे यहाँ चमत्कार धर्म नहीं होता है, लेकिन जहाँ सच्चा धर्म होता है वहाँ चमत्कार ही चमत्कार हुआ करता है। जीवन में चमत्कार हो जाते हैं, ध्यान रखना मान्यवर। चमत्कारों में धर्म नहीं, धर्म में अनेकों चमत्कार बसा करते हैं, ध्यान रखिए। मान्यवर, लोग कहते हैं कि जीवन में धर्म क्या होता है, जीवन क्या होता है। मैं जब से यहाँ आया हूँ, देख देख करके सोचता हूँ, विचार करता हूँ, एक छोटी सी शिरडी जिसे कोई नहीं जाना करता था, एक छोटा सा गांव जिसे कोई परिचित नहीं हुआ करता था। लोग अपना परिचय देते हैं, जब भी किसी से मिलो तो पूछा जाता है तुम कहाँ से आए हो। लोग कहते हम पूना से आए हैं, लोग कहते हम मुंबई से आए हैं, लोग कहते हम औरंगाबाद से आए हैं। तुम्हारी पहचान तुम्हारा गांव बना करता है, लेकिन यहाँ कुछ दूसरी बात हो गई, यहाँ नज़ारा कुछ और हो गया। यहाँ ये नहीं बताया जाता गांव से पहचान नहीं हुआ करती है, साईं बाबा से गांव की पहचान हुआ करती है, शिरडी से गांव की पहचान हुआ करती है। एक छोटे से गांव को पूरे विश्व के मानस पटल पर ले आना ये कोई बच्चों का खेल नहीं हुआ करता है, ध्यान रखिए। जहां पर कुछ साधन नहीं थे, आज देखो पूरा नज़ारा, जनसैलाब ही जनसैलाब यहाँ पर हुआ करता है। मान्यवर, मेरा आपसे निवेदन है, एक व्यक्ति कैसे अपने जीवन में इस तरह के कार्य कर सकता है। आज पूरे विश्व के 180 देशों में साईं बाबा के मंदिर बने हुए हैं, ध्यान रखिए। वो मैंने सुना है, मैं ज़्यादा उनके बारे में जानता नहीं, मैंने सुना है कि साईं बाबा इस नगरी से कभी बाहर नहीं निकले, पूरा जीवन उन्होंने यहीं समर्पित कर दिया। ध्यान रखना, एक जगह पूरे नगर नगर में जाना अलग बात है और पूरी दुनिया को अपने पास बुलाना अलग बात हुआ करता है। ध्यान रखिए, लोग विचार करना है, आपको सोचना है, कुछ ना कुछ तो जरूर होगा। मुसलमान कहते हैं कि ये फकीर हमारा है और हिंदू कहते हैं कि ये बाबा हमारा है। ध्यान रखिए, उन्होंने कोई मजहब को नहीं स्वीकार किया, किसी धर्म को उन्होंने स्वीकार नहीं किया है। लेकिन एक बात जरूर कहता हूं, व्यक्तित्व तो ऐसे ही होता है। यदि कोई कहे कि हमारे जैन संत हैं तो बड़ी बात नहीं, पूरा विश्व कहे ये हमारे संत हैं तो ये बड़ी बात हुआ करती है जीवन में। क्या किया उन्होंने? सबसे जो उनकी बात मैंने पढ़ी, मुझे लगा उन्होंने कोई मजहब स्वीकार नहीं किया। उन्होंने ना मजहब देखा, ना जाति देखी, ना पाति देखी, ना ऊंच नीच देखा, ना छुआछूत देखा। उन्होंने ये नहीं पूछा कि तुम किस जाति के किस धर्म के हो, उन्होंने लोगों की पीड़ाएं देखी। ध्यान रखना, जाति देखना कोई महानता नहीं, लोगों का दर्द देखो मेरे भाई, लोगों की पीड़ाएं देखो मेरे भाई, लोगों की मजबूरियां देखो मेरे भाई। देखना है तो कष्ट देखो। मैं तो कहता हूँ मजहबी दीवारें गिरा दो, जाति पाति की दीवारें गिरा दो, इतना ही कहता हूँ। ये धरती है इंसानों की, कुछ और नहीं, इंसान है हम। इंसानियत का धर्म, किसी के दर्द हरना इंसानियत हुआ करती। लोगों ने कहा कि साईं बाबा भगवान नहीं है, साईं बाबा अवतार नहीं है, ना होने दो ना, क्या तकलीफ है, किस बात की प्रॉब्लम है? मैं भी तो कोई भगवान नहीं हूं ना, मैं भी तो कोई अवतार नहीं हूं ना, लेकिन हमारे भगवानों ने ये जरूर बोला है, हमारे ईश्वर ने जरूर बोला है, हमारे परमात्मा ने जरूर बोला है, तुम भगवान हो या ना हो, लेकिन भगवान जैसे काम करो, दुनिया तुम्हें भगवान मानने को तैयार हो जा। भगवानों जैसे काम करो अपने जीवन में। हमने तो वो लोग हैं जो पत्थर में भगवान ढूंढ लिया करते हैं, हम तो वो लोग हैं जो नदियों में भगवान ढूंढ लिया करते हैं, हम तो वो हैं जो पेड़ पौधों में भगवान ढूंढ लिया करते हैं। ढूंढने वाली दृष्टि होगी तो भारत का दर्शन कहता है कण कण में भगवान हुआ करते हैं, हृदय हृदय में परमात्मा हुआ करता है। हम तुम्हारे हृदय में भी परमात्मा है। साईं क्या होता है? साईं एक संत हुए करते हैं। अरबी में, फारसी में देखो तो साईं का अर्थ होता है संत फकीर हुआ करता है। ध्यान रखिए, साईं तो साईं उनका व्यक्तिगत नाम नहीं था, उनका व्यक्तित्व था साईं, उनका आचरण था साईं, ध्यान रखिए। और उन्होंने जो सबसे बड़ी बात कही कि ध्यान रखना, उन्होंने कभी पूरे उनको मैंने जितना समझा और जाना है, उनने अपने जीवन में कोई शिष्य नहीं बनाया, एक भी उत्तराधिकारी नहीं बनाया। जितने भी बने उनके भक्त बने, कोई भी शिष्य नहीं बना, कोई भी उत्तराधिकारी नहीं बना। इसका मतलब क्या है? वह कहते थे सबका साईं सबके भीतर है, सबका साईं सबके अंदर मौजूद है। साईं शब्द का अर्थ कोई व्यक्ति नहीं हुआ करता है, साईं शब्द का अर्थ कोई एक संज्ञा नहीं हुआ करती है, साईं तो एक फकीर और संतत्व का नाम हुआ करता है। मैं आपके बीच आया हूं, मेरा साईं, मेरा महावीर मेरे हृदय में विराजमान है, मेरी धड़कन में विराजमान है, मेरी सांसों में विराजमान है। जिसका साईं किसी के हृदय में राम साईं होंगे, किसी के हृदय में कृष्ण साईं होंगे, किसी के हृदय में महात्मा बुद्ध होंगे। यही तो उन्होंने कहा है, सबका साईं सबके भीतर है। ध्यान रखना, अपने अपने साईं पर विश्वास रखो, अपने अपने साईं पर थोड़ी सब्र रखो। श्रद्धा सबरी नाम दे दिया उन्होंने, श्रद्धा रखो और सबरी का अर्थ होता है धैर्य रखो अपने जीवन में। परमात्मा सबका भला करता है, ईश्वर सबका कल्याण किया करता है। मैं यहाँ पर आया हूं, मेरा भारत फट चुका है, मेरे भारत के टुकड़े टुकड़े हो रहे हैं। ये दर्द लेकर आज मैं यहाँ पर आया हूं। मुझे कुछ नहीं चाहिए, एक संत को क्या चाहिए? ना मुझे दुनिया से कुछ चाहिए, ना साईं बाबा से कुछ चाहिए। मुझे क्या लेना देना, मेरे तन पे तो कपड़े भी नहीं हैं, मैं तो नंगे बदन और नंगे पांव पूरे हिंदुस्तान की यात्रा किया करता हूँ। मुझे कुछ नहीं चाहिए अपने लिए। लेकिन आज मैं यहाँ पर आया हूँ तो एक बात ध्यान रखना शिरडी वालों, एक बात ध्यान रखना यहाँ पर बैठे हुए श्रद्धालुओं, मैं यहाँ पर आया हूँ, मैं वो संत हूँ, मैं उस तरह की सोच रखता हूँ। मैं कैंची लेकर नहीं, मैं सुई धागा लेकर के आया हूँ। कैंची कपड़े को काटा करती है और सुई धागा फटे हुए कपड़े को सिलने का काम किया करती है। मैं आपसे इतना ही कह रहा हूं, मेरा भारत फट चुका है, मेरा हिंदुस्तान के टुकड़े टुकड़े हो चुके हैं। अब कोई नेता इसे जोड़ने का प्रयास नहीं करेगा। हम संत ही सुई धागा बनकर फटे हुए भारत को जोड़ने का प्रयास करेंगे। मुझे क्या चाहिए? मेरा परमात्मा मेरे भीतर है, मेरा तीर्थंकर मेरे भीतर है। लेकिन इतना नहीं है, मेरे महावीर ने कहा है श्रद्धा रखो सब अपने अपने परमात्मा पर। और वही तो सा-, साईं बाबा ने कहा कि सबका मालिक एक है, है? इसमें काय को लड़ते झगड़ते हो। एक बात बताओ मुझे, यहाँ पर बैठे हुए लोग, बाहर खड़े हुए श्रद्धालुओं से भी मैं पूछना चाहता हूँ, हिंदू धर्म कहता है ब्रह्म निराकार हुआ करता है, इस्लाम कहता है अल्लाह निराकार हुआ करता है, जैन कहते हैं सिद्ध भगवान निराकार हुआ करते हैं, श्वेतांबर कहते हैं हमारा परमात्मा निराकार हुआ करता है, कबीर कहते हैं हमारा परमात्मा निराकार हो, हुआ करता है, संत ज्ञानेश्वर कहते हैं हमारा परमात्मा निराकार है।
अब एक बात बता दो, आज ये संत आपसे पूछता है, जब सबका परमात्मा निराकार है तो आकार के झगड़े क्यों करते हो, आकार पे क्यों लड़ते हो, आकारों पर क्यों खून खराबा रक्तपात हुआ करता है? मत लड़ो मजहब के नाम पर, धर्म भी युद्ध कराएगा, धर्म में भी लड़ाइयाँ होंगी। ऐसे ऐसे लोग हो गए इस धरती पर जिन्होंने लड़ाइयों को धर्म युद्ध नाम दे दिया। अरे धर्म में भी युद्ध होंगे तो अयुद्ध कौन होगा धरती पर? ध्यान रखिए, धर्म को लड़ाइए मत, झगड़िए मत, आपस में मत लड़िए। अनेकता में एकता, ये हिंद की विशेषता हुआ करती है। एक फूल से गुलदस्ता नहीं बना करता मेरे भाई, अनेक फूलों से गुलदस्ता बना करता है। एक क्या सोचते हो, इस भारत का निर्माण कोई एक व्यक्ति करके गया है? नहीं, राम भी भारत का निर्माण करते हैं, कृष्ण भी भारत का निर्माण करते हैं, महावीर भी भारत का निर्माण किया करते हैं। ये भारत है, इसे एक नहीं अनेक अनेक महापुरुषों ने अपने जीवन से इसे धन्य और पवित्र और तीर्थ बनाने का प्रयास किया है। धार्मिक उन्माद नहीं फैलाए जाना चाहिए। मान्यवर, मैं तो जानता हूं कि संत की साधना कैसी होना चाहिए, संत की तपश्चर्या कैसी होना चाहिए। एक संत, बहुत बड़े संत हुए, उन्होंने एक बहुत अच्छी किताब लिखी, इतनी अच्छी किताब, उन्होंने पूरे जीवन का अनुभव लिख दिया उस किताब में। अनुभव लिखने के बाद उनके भक्तों ने कहा कि संत जी आप कहें तो इस किताब का प्रकाशन करा दें, इसको हम प्रिंट करा दें। संत ने कहा चाहता तो मैं भी हूं कि जो मैंने जीवन में अनुभव पाए हैं वो जन जन तक पहुंचना चाहिए। बोले इस किताब का प्रकाशन कराओ। पहले का जमाना है, बहुत पुराना समय है। लोगों ने कलेक्शन किया, चंदा चिट्ठा इकट्ठा किया, 3 लाख रुपए एकत्रित हुए उस किताब के प्रकाशन में। जैसे ही संत को पता चला प्रकाशन के लिए किताब का चंदा इकट्ठा हो चुका है, संत अपनी किताब दें, उससे पहले उन्होंने कहा कि जाओ गुजरात में भूकंप आया है, ये 3 लाख रुपए की राशि उनकी सहायता में दे दी जाए। लोगों ने कहा हमने तो ये किताब के लिए इकट्ठा किया है। संत ने कहा किताब बाद में छप जाएगी, पहले जाओ उनकी रक्षा करो, उनके भूखे जो तड़प रहे हैं उनको भोजन प्रदान करो। आई गई बात हो गई, सारा पैसा गुजरात के भूकंप में चला गया। फिर लोगों ने कहा कुछ समय बाद, साल, साल भर बाद फिर से पुस्तक का प्रकाशन करें। लोगों ने फिर कलेक्शन किया, 5 लाख रुपए की राशि एकत्रित हुई। संत ने कहा जाओ उड़ीसा में चक्रवात आया है, वहां जाकर इस राशि को लगा दीजिए, जिनके घर उजड़ गए हैं उनके घर बना दीजिए। लोगों ने कहा कि संत जी हम इतनी मेहनत से पैसा इकट्ठा करते हैं, आप यहाँ वहाँ भेज देते हैं। संत ने कहा थोड़ा धैर्य रखो, शांति रखो। तीसरी बार फिर कलेक्शन हुआ, 5-7 लाख का कलेक्शन हो गया। लोगों ने कहा अब किताब छपेगी छपेगी। संत ने कहा छपाओ। किताब छपकर आई। ऐसे किसी बड़े समारोह में उस किताब का लोकार्पण करने का अवसर आया। जैसे ही लोकार्पण का अवसर आया, संत ने कहा ये मेरी किताब का तीसरा संस्करण है जो आपके पास आया है। लोगों ने कहा, संचालक ने, संत जी ये तो पहली बार छपी है, तीसरा संस्करण कहाँ से हो गया? संत ने कहा नहीं, ये तीसरा संस्करण है, पहला नहीं है। तो बोले दो संस्करण कहाँ हैं? बोले दे पहला, ये जो तीसरा संस्करण है उन लोगों के लिए है जो चश्मे की आंखों से पढ़ा करते हैं, और दो संस्करण जो छपे हैं उन लोगों की है जो भीतर की आंखों से पढ़ा करते हैं। है? मैंने जो पैसा लगाया है परहित में, जनहित में, वो मेरा पहला संस्करण था जब गुजरात में जाकर सहायता की, दूसरा संस्करण था जब उड़ीसा में जाकर सहायता की, और तीसरा संस्करण ये है जो किताब बनकर के तुम्हारे पास आया है। मान्यवर, मैं आपसे कह देना चाहता हूँ, किताबों से जिंदगी नहीं चला करती है। बड़े-बड़े गाथाओं और श्लोक को पढ़ने से जीवन महान नहीं हुआ करता है। हमने किसी का दर्द बांटा है, किसी की पीड़ा बांटी है, किसी के जख्मों पर मलहम लगाने का हमने प्रयास किया है। यदि नहीं किया है तो एक बात ध्यान रखना, किसी की आंख के आंसू को देखकर यदि तुम्हारा हृदय पसीजता है, तुम्हारे हृदय रो पड़ता है, तो उस दिन सोच लेना, मैं एक संदेश यहाँ से दे रहा हूँ, किसी की दर्द और पीड़ा पर यदि तुम्हारा दिल रोता है तो ये समझ लेना परमात्मा ने तुम्हें इंसान बनाकर कोई गलती नहीं की है, ध्यान रखना। और यदि हृदय नहीं पसीजता है तो सोचना कि कभी-कभी परमात्मा भी भूल कर दिया करता है, ध्यान रखिए। हृदय नहीं पसीजता है किसी के दर्द पर, किसी की पीड़ा पर। मान्यवर, धार्मिक उन्माद फैलाने का प्रयास मत करिए, लोगों को लड़ाने का प्रयास मत करिए। अमर हो जाते हैं वो व्यक्ति। जानते हो अमर कौन होता है, किसे बोलते हैं अमर? सब लोग जब दुनिया से चले जाते हैं तो अमर, अमर क्या होता है, अमृत क्या होता है? मैंने बहुत सोचा, अमृत वो नहीं होता है जो लोगों को मरने नहीं देता है। अमृत तो वो होता है कि जिस आदमी के जाने के बाद, बहुत ध्यान देने वाली बात है, जिस आदमी की मृत्यु के बाद, मृत्यु तो प्रकृति की व्यवस्था है, जो आया है उसे जाना पड़ेगा, अवतार पुरुष को भी जाना पड़ेगा, तीर्थंकर पुरुष को भी जाना पड़ेगा, संत महात्माओं को भी जाना पड़ेगा। ये प्रकृति की व्यवस्था है, इसे नहीं तोड़ा जा सकता है। लेकिन मैंने सोचा फिर अमरता क्या हुआ करती है, तो अमरता का मैंने इतना ही चिंतन किया, अर्थ निकाला कि जिस आदमी की मृत्यु के बाद सौ साल दुनिया उसके चरित्र और व्यवहार को याद रखती है, वो मरकर भी अमर हो जाया करता है। एक बात याद रखना, व्यक्ति कभी अमर नहीं होता है, व्यक्तित्व अमर हुआ करता है। व्यक्ति अमर नहीं होता है, उसका चरित्र अमर हुआ करता है।
लोग कहते हैं ना कि साईं बाबा अमर हैं। अमर का मतलब ये है उनका परोपकार अमर है, उनका जन कल्याण अमर हुआ करता है। आपने ऐसा क्या किया है आपको अमरता प्राप्त हो? आपने अपने जीवन में ऐसा क्या किया? सौ साल बाद कोई तुमको याद रखेगा अपने जीवन में? कोई याद रखने वाला नहीं है। मैं जो बात आपसे कह रहा हूं, अमरता और अजरता की बातें। अमर कौन है? अमर है व्यक्तित्व। अमर कौन है? अमर है आदमी का आचरण, अमर है आदमी के सत्कृत्य। हमने अपने जीवन में ऐसे क्या किए हैं जो हम अमरता को प्राप्त हो जाएंगे? मान्यवर, आपको कौन याद रखेगा? अरे कुछ काम करके जाना दुनिया में आने वाले, कुछ काम करके जाना दुनिया में आने वाले, जाते हैं रोज लाखों बेकार खाने वाले, जाते हैं रोज लाखों बेकार खाने। कौन याद रखेगा? अपनी खानदान ही अपने नाम को भूल जाएगी। दूसरी पीढ़ी के बाद लोगों को सोचना पड़ेगा। एक जगह तो और दुर्घटना घट गई। क्या दुर्घटना घट गई? एक बच्चे से एक स्कूल के टीचर ने पूछा, क्यों रे तेरे पाप, तेरा नाम क्या है? उसने कहा मेरा नाम रमेश कुमार है। बोले तेरे पापा का नाम क्या है? बच्चा सोच रहा है, सोच रहा है, पापा का नाम, पापा का, पहली पीढ़ी, पहली पीढ़ी, बच्चा सोच रहा है। टीचर ने कहा जल्दी बता पापा का नाम क्या है? बच्चे ने कहा ठहरो गूगल में सर्च करता हूं। वाह रे जमाना, बाप का नाम भी गूगल बताएगा। ध्यान रखिए, गूगल से जानकारी मिल सकती है, गूगल से जिंदगी नहीं मिला करती है मेरे भाई, ध्यान रखिए। जीवन तो संतों से मिला करता है। मैं कहता हूं संत माला फेरते हैं, फेरना चाहिए। संत धूनी रमाते हैं, रमाना चाहिए। संत पोथी पढ़ते हैं, पढ़ना चाहिए। आप तो संत नहीं बन सकते ना, बन जाओ तो हमारा भारत स्वर्ग बन जाएगा, ध्यान रखना। लेकिन आप तो संत नहीं बन सकते। लेकिन आपसे इतना कह सकता हूं कि हमारी फेरी हुई माला और तुम्हारा की हुई सेवा, दोनों का एक ही फल प्राप्त हुआ करता है, ध्यान रखिए। माला फेरने वाले हाथों से ज्यादा पवित्र वो होते हैं जो लोगों की सेवा किया करते हैं, ध्यान रखिए। किसी के जख्मों पर मलहम लगाते हैं। मैं आपसे निवेदन कर रहा हूं, मंदिरों में जाकर लंबा लंबा तिलक खींचने वालों, अपने को धर्मात्मा मत समझ बैठना, ध्यान रखना। मंदिरों में जाकर लंबा तिलक लगाने से जीवन में शीतलता नहीं मिलती है। मंदिर का तिलक लगाओ, मेरा विरोध नहीं है, छाप तिलक से मेरा कोई विरोध नहीं है। मंदिर का तिलक लगाओ, जरूर लगाओ, लेकिन मैं पुलक सागर कहता हूं कि मंदिर का तिलक जीवन में वो शांति तभी देगा जब मंदिर से निकलकर किसी के जख्मों पर मलहम लगाओ। तो ध्यान रखना, वो चंदन की शीतलता जीवन को शीतल कर दिया करती है। थाली भर भर के मंदिरों में प्रसाद चढ़ाने वालों, कभी मंदिर से निकलकर किसी गरीब के घर में आधी थाली भोजन भी भेज दिया करो। और दूध से भगवान का अभिषेक करने वालों, किसी झोपड़ी में कोई बच्चा भूखा रो रहा है ना, तो मंदिर का एक लोटा दूध थोड़ा कम कर लेना, भगवान नाराज नहीं होगा। एक गिलास दूध उस बच्चे तक जरूर पहुंचाना, तो जीवन तुम्हारा सार्थक सफल हो जाएगा। मैं विरोध नहीं करता हूं, लेकिन इतना जरूर कहता हूं कि माँ बाप तुम्हारे घर में हैं, मरने के बाद उनकी अर्थी पर फूल चढ़ाते हो। मैं कहता हूं अर्थी पर फूल ना चढ़ाओ तो कोई बात नहीं, मरी हुई आत्मा नाराज नहीं होगी। लेकिन मैं पुलक सागर कहता हूं, जीते जी फूल सी बातें कर लो, माँ बाप की दुआएं तुम्हें सदियों सदियों को प्राप्त हो जाएंगी। मरने के बाद हार चढ़ाते हो, जीते जी इज्जत नहीं किया करते हो। ध्यान रखिए, मंदिर में बैठे हुए पत्थर की गाय की नंदी की पूजा करते हो, और भूखी गाय तुम्हारे घर में आके थोड़ी सी घास खा ले तो डंडा मारा करते हो। ध्यान रखना, नागपंचमी पर नाग को दूध पिलाने वालों, घर में नाग आ जाए तो मार दिया करते हो उसे। ये मानवता होती है, ये इंसानियत हुआ करती है, इसे धर्म कहा जाता है। नहीं, मेरे महावीर तो कहते हैं धर्मात्मा वो नहीं होता जो मेरी पूजा करता है, धर्मात्मा वो होता है जो मेरी आज्ञा को माना करता है, वो धर्मात्मा हुआ करता है। कौन है धर्मात्मा? किसे कहोगे आप महान गुण? मान्यवर, आपसे मेरा निवेदन है, तुम गीता इसलिए पढ़ते हो कि हिंदू हो, तुम आगम इसलिए पढ़ते हो कि तुम जैन हो, कुरान कोई इसलिए पढ़ता है कि वो मुसलमान है, और बाइबल कोई इसलिए पढ़ता है कि वो ईसाई है। तो मैं कहता हूं कोई बड़ा काम नहीं करते हो। हर जैन अपने आगम पढ़ेगा, हर मुसलमान अपनी कुरान पढ़ेगा, हर हिंदू अपनी गीता पढ़ेगा। लेकिन मुझ पुलक सागर से पूछो कि गीता क्यों पढ़ी, मुझसे पूछो कि मैंने रामायण क्यों पढ़ी, और मुझसे पूछो कि मैंने आगम क्यों पढ़े। तो मैंने आगम इसलिए नहीं पढ़े कि मैं जैन हूं, मैंने आगम इसलिए पढ़ा है कि वो पढ़ने जैसा है। ध्यान रखिए, इसलिए पढ़ा जाता है, उसमें अच्छी बातें लिखी इसलिए पढ़ा जाता है। गीता को हिंदू बन करके पढ़ोगे तो कोई लाभ नहीं है। गीता में अच्छी बातें लिखी हैं ये समझ के पढ़ोगे तो गीता तुम्हारा कल्याण करने को तैयार हो जाए। अच्छाइयां हैं, ऐसा कौन सा मजहब है जिसमें अच्छी बातें ना हो? कोई भी दुनिया का ऐसा मकान नहीं होगा जिसमें एक द्वार ना हो, एक दरवाजा ना हो, और कोई भी दुनिया का ऐसा संत ना होगा जिसमें कोई ना कोई सद्गुण ना हो। ध्यान रखिए, सद्गुणों को देखना पड़ेगा। तुझ में राम, मुझ में राम, सब में राम समाया है। तुझ में राम, मुझ में राम, सब में राम समाया है। और कर लो सभी से प्यार, यहाँ पर कोई नहीं पराया है। कर लो सभी से प्यार, यहाँ पर कोई नहीं पराए। ध्यान रखिए, मैं यहाँ पर इतना ही कहना जा रहा हूँ, संख्या से कुछ नहीं हुआ करता है, श्रेष्ठता का महत्व हुआ करता है जीवन में। हम कितने श्रेष्ठ हैं मान्यवर।
आपसे मैं यही आग्रह करने जा रहा हूं, अपने जीवन को महान बनाने का प्रयास करें। अपने लिए तो सभी जिया करते हैं, महान होते हैं जो दूसरों के लिए जिया करते हैं। अपने लिए तो घोंसला चिड़िया भी बना लेती है, लेकिन महान होते हैं जो अपने घर के साथ साथ भगवान का मंदिर बनाया करते हैं, वो महान हुआ करते हैं। अरे अपने लिए तो भोजन सब कोई व्यवस्था कर लेते हैं, महान होते हैं वो लोग जो यहाँ पर आकर हजारों लोगों को निःशुल्क भोजन कराया करते हैं, वह महान हुआ करते हैं जो दूसरों का ख्याल रख। मैंने देखा है केवल यहाँ धार्मिक सैलाब नहीं है, केवल यहाँ आस्थाएं नहीं है, यहाँ के ट्रस्टियों ने, यहाँ के बुद्धिजीवियों ने यहाँ पर केवल मंदिर की शोभा नहीं बढ़ाई है, यहाँ बड़े-बड़े अस्पताल बनाए जा रहे हैं, यहाँ बड़े-बड़े कॉलेज स्कूल बनाए जा रहे हैं। एक बात ध्यान रखें, मंदिर का भगवान बहुत सम्मान पाता है, लेकिन मैं आपसे कह रहा हूं ये चलता फिरता भगवान अपमानित नहीं होना चाहिए, इसका भी सम्मान होना चाहिए। जीवंत परमात्मा का अपमान नहीं होना चाहिए। आपसे मैं यही निवेदन करना चाहता हूं, लोग तोड़ने की कोशिश करें, करने दो, ध्यान रखिए ऐसी बातों में आने का प्रयास मत करिए। आदमी के कर्म देखिए, आदमी का पुरुषार्थ देखिए, आदमी की भावनाओं को देखिए, आदमी के परिश्रम को देखने का प्रयास करिए। मान्यवर, मैं यही कहूँगा, 36 का आंकड़ा बहुत हो चुका है इस देश में, आओ 63 बनने का प्रयास करें, एक दूसरे के सामने आने का प्रयास करें। इतनी आज़ादी के बाद 100 साल से हमने किया क्या है इस देश में? लड़ाई झगड़ों के अलावा कुछ नहीं किया है। हर धर्म बट गया, हर संप्रदाय बट गया है। जैन हैं तो उनके भी दो टुकड़े हो गए, दिगंबर श्वेतांबर हो गए। बुद्ध हैं तो उनके भी दो टुकड़े हो गए, जीसस हैं तो उनके भी दो टुकड़े हो गए, मुसलमान हैं तो उसके भी दो टुकड़े हो गए, हिंदू हैं तो इनके कितने टुकड़े हो गए। ध्यान रखिए, मैं आपसे निवेदन करना चाहता हूं, इतने बरसों में 100 साल हम बहुत लड़े हैं, 100 साल हमने बहुत झगड़ा किया है, 100 साल बहुत दीवारें खड़ी की हैं। मुझ पुलक सागर के कहने से, एक बार इस संत के कहने से 100 साल की जगह मैं इतना ही निवेदन करता हूं, 10 साल एक होकर के देख लो, मात्र 10 साल एक होकर के देख लो। जिस दिन 10 साल हिंदुस्तान एक हो गया तो उसे पता चल जाएगा 100 साल में हमने क्या खोया था, क्या पाया था। ध्यान रखिए, ये पूरे विश्व में हुकूमत कर सकता है हमारा भारत, पूरे विश्व की ताकत बन सकता है हमारा भारत, हमारा भारत पूरी दुनिया में राज्य कर सकता है। अरे जीते हो किसी ने देश तो क्या, हमने तो दिलों को जीता। दिलों को जीतने वाला हमारा देश। होंगे कई जगह बड़े बड़े लोग, बड़े बड़े ज्ञानी पैदा हुए होंगे, लेकिन एक बात ध्यान रखना, मैं सारी दुनिया के देशों को देखता हूं ना, तो बड़े बड़े ओल्ड हाउस बने हुए हैं, बड़े बड़े वृद्धाश्रम बने हुए हैं, लेकिन जब अपने भारत पे निगाहें डालता हूं तो मुझे अपने भारत में वृद्धाश्रम बन रहे हैं, ये बहुत बुरी चीज़ है, लेकिन मैं कह रहा हूँ मेरे भारत में भले वृद्धाश्रम बन रहे हों, लेकिन पूरी दुनिया में जाकर देखना, मेरे भारत के पास ऐसा एक श्रवण कुमार है जो कांधे पर बिठाकर माँ बाप को तीर्थ यात्रा करा दिया करता। ये ये रत्न किसी के लोगों ने कहा ना, मेरे देश की धरती सोना उगले उगले हीरे मोती। क्या होता है सोना, क्या होता है हीरे मोती? किसी खेत में जाके खुदाई मत करने लगना कि यहाँ हीरा मोती निकलेगा। हीरे मोती वो होते हैं जो माँ बाप को कामड़ पर बिठाकर हिंदुस्तान की यात्रा, ये हीरे मोती हैं। एक पिता की आज्ञा के लिए कोई बेटा चौदह वर्ष का वनवास स्वीकार करता है, ये भारत के हीरे मोती हुआ करते हैं। विचार कर, इन्हें हीरे मोती कहा जाता है। हीरे मोती वो होते हैं जो सारी दुनिया की नग्नता को ढकने के लिए महावीर स्वयं नग्न खड़े हो जाया करते हैं, वो हीरे मोती हुआ करते हैं धरती के। कट्टरवाद मिटाइए, महावीर का अनेकांत और स्यादवाद अपनाइए। ध्यान रखना, महावीर का अनेकांतवाद कहता है सत्य मेरे पास ही नहीं है, सत्य तुम्हारे पास भी हो सकता है, सत्य एक चींटी के पास भी हो सकता है, सत्य एक दलित के गरीब के पास भी हो सकता है, सत्य ज्ञानी के पास ही ऐसा नहीं है, अज्ञानी के पास भी कुछ ना कुछ सत्य हो सकता है। सत्य के ग्राहक बनो, जहां सत्य हो आंख मूंद कर स्वीकार करो, जहां सच्चाई हो आंख मूंद करके स्वीकार करो, जीवन आपका सार्थक और सफल हो जाएगा। मैं आज यहां पर आया, केवल यहां ही नहीं, मैं गिरजाघर भी प्रवचन करने गया, मैं गुरुद्वारे भी प्रवचन करने गया, जहां जहां अवसर मिलता है मैं तो जेल में भी जाकर के प्रवचन कर देता हूं, जहां अवसर मिलता है। मैं अभी पूरा बिहार करते आया, आदिवासियों के बीच भी मैं मुखातिब हुआ, उनसे भी मैंने सत्य की बातें कहने का प्रयास किया। मैं सत्य के बतासे बांटा करता हूं, मेरे पास गंडा ताबीज नहीं है मेरे भाई, मैं प्रेम और एकता के सूत्र बांधा करता हूँ। मेरे पास कोई मंत्र तंत्र नहीं है मेरे भाई, लेकिन मैं मनों को जोड़ने का प्रयास करता हूँ। और आपसे भी इतना निवेदन, अंतिम निवेदन करता हूं कि जीवन में कैसे भी क्षण आ जाएं, लोग कितना भी भड़काएं, कितना भी गहरी गहरी बातें करें, मनुष्यता की हत्या मत करिए, इंसानियत की हत्या मत करिए, इंसानियत को जिंदा रखिए। मैं फिल मुफलिस को इंसान बनाना मेरा सपना है, मुफलिस को इंसान बनाना मेरा सपना है, और पत्थर को भगवान बनाना मेरा सपना है, और जिसमें अमन चैन और शांति हो, ऐसा हिंदुस्तान बनाना मेरा सपना है, ऐसा हिंदुस्तान बनाना मेरा सपना है, ध्यान रखना। फूल को खार बनाने पे तुली है दुनिया, फूल को खार बनाने पे तुली है दुनिया, दिल को बीमार बनाने पे तुली है दुनिया। हमने जो लोहे को ढाल कर खिलौने बनाए थे, हमने जो लोहे को ढाल कर खिलौने बनाए थे, अब उन खिलौनों को हथियार बनाने पे तुली है दुनिया, अब उन खिलौनों को हथियार बनाने पे तुली है दुनिया। मत तोड़ो मेरे देश को, मत विभाजित करो मेरे देश को। आप किसी और के नाम से लड़ो तो कोई बात नहीं, मैं पुलक सागर कहता हूँ, धर्म के नाम पर लड़ने का दुस्साहस मत करिए, धर्म में जीने का प्रयास करिए। बहुत अच्छा यहाँ का वातावरण लगा। मैं तो इतना कहता हूँ, जो संत जोड़ने की बात करे ना, सारी दुनिया नतमस्तक हो जाए, और जो संत तोड़ने की बात करे, दूर से ही जय राम कर लो और छुट्टी पाओ। ऐसे संतों को पनाह देने की जरूरत नहीं है, ऐसे लोगों को बड़े बड़े उनके प्रवचन सुनने की जरूरत नहीं है। एकता और प्रेम का जो नारा दे, उसके स्वर में स्वर मिलाने का प्रयास करें। मैं तो इतना ही कहता हूँ, तुम अपना अपना तनिक हाथ दो मुझको, तुम अपना अपना तनिक हाथ दो मुझको, मैं मानवता की झोली को भर दूंगा। मैं तुम अपना अपना तनिक हाथ दो मुझको, मैं मानवता की झोली को भर दूंगा। इन अल्हड़ दीवाने मस्तानों में फिर से कोई गांधी और भगत सिंह खड़े कर दूंगा, फिर से कोई गांधी और भगत सिंह खड़े। बस चलना करना तुम्हें। वाह रे नारी तेरा जीवन, पांडव मिलते हैं तो भरी सभा में शीश झुकाकर बैठते हैं, और दुशासन मिलता है तो साड़ी खींचा करता है। नारी को तो हर परिस्थिति में भोगना है, विचार करना है, सोचना है आपको। नारी का जीवन, नारी की जिंदगी, नारी की अस्मिता का ध्यान रखो, नारी की इज्जत का ध्यान रखो। मैं तो कहता हूं, नारी को बचाने की कोशिश मत करो, अपनी नियत बचाने की कोशिश करो, नारी अपने आप स्वतंत्र हो जाएगी। लोग कहते हैं महिला आरक्षण, काय का आरक्षण महिलाओं को, किस बात का आरक्षण? बोले तैंतीस परसेंट आरक्षण। महिलाओं से निवेदन है, तैंतीस परसेंट मांग के अपने को छोटा मत करो, ध्यान रखिए। आपका तो सर्वाधिकार भारत पर है, तैंतीस परसेंट बनने की कोई जरूरत नहीं हुआ करती है। महिला का काय का आरक्षण विचार करिए, अपना तो सब पर राज हुआ करता है। बोले महिला इस देश में बलात्कार होते हैं, संत जी आप क्या कहना चाहेंगे, नारी को क्या सुरक्षा दी जाए? मैंने कहा नारी की सुरक्षा नहीं, हर आदमी वासना की सुरक्षा कर ले, नारी अपने आप सुरक्षित हो जाएगी, ध्यान रखना। क्या जरूरत है? एक एक माँ बाप का ये दायित्व है, एक एक परिवार का ये दायित्व है। यदि तुम्हारा बेटा भी अपराध करता है तो पुलिस को ढूंढने की जरूरत ना पड़े, तुम खुद पुलिस के पास पहुंचो और इसको जी भर के सजा देना चाहिए, तो भारत महान बनेगा मेरे भाई। इतना ध्यान रखना।
तुम अपने बेटे को बचाते हो और एक झूठा आरोप अयोध्या में कोई धोबीड़ा लगा देता है तो राम सीता का परित्याग कर दिया करते हैं। लोकोपवाद नहीं होना चाहिए, ध्यान रख। इतनी हिम्मत माँ बाप में है, अपने घर के अपराध छिपाते हो और दूसरों के अपराधों को चौराहे पर उद्घाटित कर दिया करते हो। ऐसे सुधरेगा देश? उपदेशों से सुधरेगा देश? नहीं सुधरने वाला मेरे भाई। आपसे इतना ही मेरा निवेदन है, बड़ी विनम्रता के साथ निवेदन है, देश को खुशहाल बनाओ। मैं फिर भी कहता हूँ, पूरी दुनिया में घूम करके आ जाना, और जब पूरी दुनिया घूम करके भारत में आओगे, तुम्हारे मुंह से निकलेगा सारे जहां से अच्छा हिंदुस्तान हमारा। ध्यान रखिए। मानिए, आप सबने सुना, अनुग्रहित हूँ। मुझे नहीं पता था कि इतनी श्रद्धा से शिरडी में लोग सुनते हैं। एक दिन की सभा यहाँ पर रखी गई, आने जाने वाले लोग खड़े होकर के सुनने लगे हैं। मान्यवर, यह कहता हूँ कि जब तक कुछ करो या ना करो, जब तक संतों की वाणी सुन रहे हो तब तक भी भारत सुरक्षित है। ध्यान रखना, भारत पर कोई देश आंखें उठाकर नहीं देख सकता है। ध्यान रखना, हमारे यहाँ सत्संग होते हैं, पड़ोस में सत्संग नहीं होते हैं। क्या हालत है वहाँ की देश की, देखिए। जहाँ संतों की कथाएं होती हैं वहाँ नमन हुआ करता है, और जहाँ संत नहीं, सत्संग नहीं, वहाँ हथियार उठाए जाते हैं। ध्यान रखिए, जहाँ संत होते हैं वहाँ महापुरुषों का जन्म होता है, और जहाँ संत नहीं होते उन देशों में आतंकवाद का जन्म हुआ करता है। ध्यान रखिए।